नमस्कार दोस्तों, अनिका क्लासेस पटना पे आपका स्वागत है। आज हम एसएससी जीडी के 20 महत्वपूर्ण प्रश्न देखेंगे। इसे आप मात्र 20 प्रश्न नहीं समझिएगा, यह पाँच मिनट में करीब करीब 100 क्वेश्चन से ऊपर का डिस्कशन साथ में हम करते चलेंगे, तो चैनल में बने रहें। और चलिए स्टार्ट करते हैं आज का पहला प्रश्न। क्वेश्चन नंबर 26 है, अंडे को सिरके के विलयन में 20 से 24 घंटे तक रखने पर क्या होगा? तो यह जो है अंडे का आवरण जो है घुल जाएगा। इसका थोड़ा नोट जानते हैं, नोट कीजिएगा कि अंडे के छिलके जो है कैल्शियम कार्बोनेट के बने होते हैं। अंडा में प्रोटीन की मात्रा जो है अधिक होती है। चांदी के चम्मच से अंडा खाना वर्जित रहता है। आप जो है चांदी के चम्मच में अंडा नहीं खा सकते हैं। उसी प्रकार क्वेश्चन नंबर 27 देखेंगे, चाय का सबसे बड़ा उत्पादक देश इनमें से कौन सा है? तो चीन जो है चाय का सबसे बड़ा उत्पादक देश है। चाय का जन्मभूमि भी चीन को माना जाता है। भारत में चाय सर्वप्रथम 1835, नोट कीजिएगा, भारत में चाय सर्वप्रथम 1835 ईस्वी में असम में उत्पादित किया गया था। कहाँ? क्वेश्चन नंबर 28 देखिएगा, अनुच्छेद 21 ए संबंधित है। तो अनुच्छेद ए जो है 21 ए जो है 6 से 14 वर्ष की आयु के सभी बच्चों को मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार से संबंधित है। कहा जाता है कि छियासवें संविधान संशोधन 2002 में अनुच्छेद 21 ए जोड़ा गया था, जो शिक्षा से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर 29 देखेंगे, एक एक बात ध्यान से सुनिएगा, नहीं समझ में आया तो क्वेश्चन रिपीट कीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 29 देखिएगा, हालांकि यह जो है 2018 का करेंट क्वेश्चन है। यह प्रैक्टिस सेट जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है तो इसमें कुछ करंट क्वेश्चन है, तो इसका आंसर आप दे सकते हैं। तो पहले के हिसाब से इसका आंसर जो है कार्लसन, इनका मैग्नस कार्लसन इसका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 30 देखेंगे, एनएसएसओ का पूर्ण रूप क्या होता है? तो एनएसएसओ का पूर्ण रूप नेशनल सैंपल सर्वे संगठन होता है, नेशनल सैंपल सर्वे संगठन। क्वेश्चन नंबर और एनएसएसओ की स्थापना जो है 1950 को हुई थी। क्वेश्चन नंबर 31 देखेंगे, राजस्थान के जयपुर क्षेत्र में कौन सा किला अपने कलात्मक हिंदू शैली के तत्वों के लिए जाना जाता है और यह विश्व धरोहर स्थल भी है? तो यह अंबर का किला जो है राजस्थान के जयपुर में जो है क्षेत्र में अपने कलात्मक हिंदू शैली के लिए जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर 32 देखेंगे, जल संचयन का मुख्य उद्देश्य क्या है? जल संचयन का मुख्य उद्देश्य भूगर्भ के जल का पुनर्संचयन करना है। क्वेश्चन नंबर 33, दशहरा के समय दुर्गा पूजा के लिए पश्चिम बंगाल में किया जाता है। तो यहाँ धुनाची नृत्य किया जाता है, धुनाची नृत्य।
क्वेश्चन नंबर चौंतीस, बाईस दिसंबर को किस रूप में मनाया जाता है? तो बाईस दिसंबर को हम लोग राष्ट्रीय गणित दिवस के रूप में मनाते हैं। वहीं बात करें कि अट्ठाईस फरवरी को जो है राष्ट्रीय विज्ञान दिवस के रूप में मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर पैंतीस देखेंगे, भारत के संविधान में आरंभ के समय कितने अनुच्छेद थे? तो तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद थे। वहीं बात करते हैं कि मूल संविधान में अनुच्छेद तीन सौ पंचानवे थे, भाग जो है बाईस थे और अनुसूची की संख्या आठ थी। वर्तमान संविधान में अनुच्छेद चार सौ अड़तालीस है, नोट कीजिएगा, वर्तमान में अनुच्छेद चार सौ अड़तालीस है, अनुसूची बारह है और भाग पच्चीस है, नोट कीजिएगा। क्वेश्चन नंबर छत्तीस देखेंगे, डेंगू के समय रक्त स्राव की संख्या में कमी के कारण होता है, तो क्या होता है? तो प्लेटलेट्स। इसका थोड़ा जानते हैं कि डेंगू के समय रक्त स्राव प्लेटलेट्स की संख्या में कमी हो जाती है, जिसके कारण जो है डेंगू होता है। इसको दूर करने के लिए हम लोग देखते होंगे जब किसी को डेंगू होता है तो उसको पपीते का पत्ता जो है पीस करके पिलाया जाता है। क्वेश्चन नंबर सैंतीस देखेंगे, पालक में प्राकृतिक उत्पाद के रूप में किस एसिड का असामान्य रूप से उच्च प्रतिशतता है? तो उसमें जो है ऑक्जेलिक अम्ल की प्रतिशतता जो है ज़्यादा होती है। क्वेश्चन नंबर अड़तीस देखेंगे, दुनिया का पहली भूमिगत रेलवे प्रणाली कहाँ पे शुरू की गई थी? तो यह लंदन में शुरू की गई थी। क्वेश्चन नंबर उनचालीस देखेंगे, निम्न में से कौन सी एक खरीफ की फसल नहीं है? तो बाजरा है, मक्का है, ज्वार है, लेकिन जौ नहीं है। जौ जो है एक प्रकार का रबी फसल है। तो बात करते हैं खरीफ फसल की। तो खरीफ फसल जो है इसकी बुआई जून और जुलाई, जून और जुलाई, जून जुलाई महीने में की जाती है और सितंबर, नोट कीजिएगा, सितंबर से अक्टूबर में इसे जो है काट ली जाती है। क्वेश्चन नंबर चालीस देखेंगे, प्रसिद्ध महाकाव्य पद्मावत किसने लिखा था? तो प्रसिद्ध महाकाव्य पद्मावत के लेखक मलिक मोहम्मद जायसी थे और यह जो है पंद्रह सौ इकतालीस, नोट कीजिएगा, पंद्रह सौ इकतालीस में लिखी गई थी। पद्मावत जो है अवधी भाषा में लिखा गया था। कौन सी भाषा? अवधी भाषा में लिखा गया था। पद्मावत चित्तौड़ के शासक रतन सिंह की रानी थी, जिनका नाम पद्मावती है, पद्मावत पद, या पद्मावती। क्वेश्चन नंबर इकतालीस देखेंगे, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन हुआ था। तो द्वितीय गोलमेज सम्मेलन जो है उन्नीस सौ इकतीस में हुआ था। वही बात करते हैं प्रथम गोलमेज सम्मेलन, तो वह जो है उन्नीस सौ तीस में हुआ था। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन उन्नीस सौ इकतीस में हुआ था और तृतीय गोलमेज सम्मेलन उन्नीस सौ बत्तीस में हुआ था। तो यह तीनों पॉइंट जो है आप ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर बयालीस देखेंगे, मयूर नृत्य या पीकॉक डांस किस राज्य के ब्रज क्षेत्र से संबंधित रखता है? तो यह जो है उत्तर प्रदेश से संबंधित रखता है। उत्तर प्रदेश का लोक नृत्य जो है चार पांच लोक नृत्य है, नोट कीजिएगा। पहला रासलीला, दूसरा नौटंकी, तीसरा झूला, चौथा कजरी, पांचवा जद्दा और छठा चाचरी जैता आदि है। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस देखेंगे। यथा नवंबर 2018, तो ये नवंबर 2018 को मैरी कॉम विश्व चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली महिला मुक्केबाज थी, तो छः स्वर्ण पदक जीती थी। क्वेश्चन नंबर चौवालीस देखेंगे। भूमि से घिरा हुआ भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह निम्न में कौन सा है? तो भूमि भूमि से घिरा हुआ बंदरगाह जो है विशाखापत्तनम जो है सबसे बड़ा है। वहीं बात किया जाए कि विशाखापत्तनम भारत का सबसे गहरा बंदरगाह भी है। वहीं बात करते हैं कि विशाखापत्तनम भारत का सबसे आधुनिक बंदरगाह भी है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह जो है जवाहरलाल नेहरू अंतर्राष्ट्रीय बंदरगाह है। एक पॉइंट और नोट कीजिएगा, चेन्नई बंदरगाह भारत में जो है कृत्रिम बंदरगाह के रूप में जाना जाता है, जिसे पुराना बंदरगाह भी कहते हैं। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस देखेंगे। राज्यसभा का अध्यक्ष होता है, तो राज्यसभा का अध्यक्ष जो है उपराष्ट्रपति होता है। वहीं बात करते हैं कि भारतीय संविधान में उपराष्ट्रपति का पद जो है यूएसए से लिया गया है, यूएसए यानी कि अमेरिका से लिया गया है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद नवासी में राज्यसभा के सभापति और उपसभापति का पद का उल्लेख किया गया है। क्वेश्चन नंबर छियालीस देखेंगे। निम्नलिखित में से कौन सी आहार श्रृंखला नहीं है? सही है, सॉरी सही है पूछ रहा है। तो घास, चूहा, सांप, बाज। कहने का मतलब है घास को चूहा खाएगा, चूहा को सांप खाएगा, सांप को जो है बाज खाएगा, इसलिए ऑप्शन बी जो है बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन देखेंगे। फतेहपुर सीकरी में बुलंद दरवाज़ा किसने बनवाया था? तो यह अकबर ने बनवाया था। बुलंद दरवाज़ा जो है पंद्रह सौ बहत्तर में बनाया गया था। गुजरात विजय के उपलक्ष्य में जो है अकबर ने बनवाया था। बुलंद दरवाज़ा जो है भारत की सबसे ऊंचा दरवाज़ा है। वहीं बात करते हैं फतेहपुर सीकरी को पंद्रह सौ इकहत्तर में अकबर ने अपनी राजधानी बनाई थी। पंद्रह सौ इकहत्तर में फतेहपुर सीकरी को अकबर ने अपनी राजधानी बनाई थी। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस देखेंगे। निम्नलिखित में से किस देश की सकल राष्ट्रीय आय जीएनआई की स्थिति भारत की तुलना में बेहतर है? तो क्वेश्चन नंबर अड़तालीस का आप आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। क्वेश्चन नंबर उनचास देखेंगे। भारत की सबसे लंबी उन्नत एलिवेट रोड स्थित है, तो यह जो है गाजियाबाद में स्थित है।
गाजियाबाद में यूपी के गेट में राजनगर एक्सटेंशन तक जाने वाली एलिवेटेड रोड का उद्घाटन जो है सीएम योगी आदित्यनाथ ने किया था। इस एलिवेट सड़क की लंबाई जो है दस पॉइंट तीस किलोमीटर है। ध्यान दीजिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर पचास देखेंगे, भारत में बारहवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि क्या थी? तो भारत में बारहवीं पंच योजना की अवधि जो है 2012 से 17 थी, लेकिन एक जनवरी 2015 को, एक जनवरी 2015 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने यहाँ जो है नीति आयोग का स्थापना कर दिया। इससे जो है बारहवीं पंचवर्षीय योजना जो है बीच में ही समाप्त कर दी गई। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो, और लाइक करें। ऐसे ही वीडियो के लिए आप हमारे साथ बने रहें। SSC GD only.